Operation Research के लेक्चर नंबर फोर में आपका स्वागत है। अभी सीरीज चल रहा है एप्लीकेशंस ऑफ ओ आर। तो Operation Research के <clears throat> एप्लीकेशन की बात हम करें तो ये पार्ट टू है और इसमें हम लोग देखेंगे कि एप्लीकेशन Operation Research का और यूज और दूसरे फील्ड में कहाँ कहाँ हो सकता है। तो सबसे पहले फैसिलिटीज़ प्लानिंग। देखिए, कोई फैक्ट्री या इंडस्ट्री बनाई जाती है तो उसमें क्या-क्या फैसिलिटी हमें प्रोवाइड करना है और क्या फिजिबल होगा। ऐसा नहीं हो कि वहाँ पर एक्स्ट्रा दस लाख रुपए का प्रोजेक्ट हमने डाल दिया है और उसमें एक लाख रुपए का ऐसा मॉड्यूल है जिसका कोई बहुत इम्पोर्टेंस नहीं है। तो इम्पोर्टेंस अगर नहीं हो तो वेस्ट हो जाएगा। तो मनी का प्रॉपर यूटिलाइजेशन की भी किसी भी इंडस्ट्री की बात करें, फैक्ट्री की बात करें, तो वहाँ पर सबसे बेस्ट है कि उसके फैसिलिटीज़ की प्लानिंग पहले से कर ली जाए, ताकि हमारा जो एक्चुअल रिक्वायरमेंट है, जो फिजिबल है, वही हम खर्च करें और मिनिमम कॉस्ट में हम फैक्ट्री को एस्टेब्लिश कर पाएँ। तो देखिए इसमें क्या-क्या आता है फैसिलिटीज प्लानिंग में। Factory location and size decision. किसी पार्टिकुलर लोकेशन में अगर हम फैक्ट्री बना रहे हैं तो कहाँ पे बनाएंगे, वहाँ पर रॉ मटेरियल की उपलब्धता क्या है। अगर रॉ मटेरियल जहाँ पे उपलब्ध है वहीं पे हम इंडस्ट्री या फैक्ट्री लगाएं तो ज़्यादा बेटर है हमारे लिए, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बचेगा। और फैक्ट्री का साइज़ क्या होगा ये डिपेंड करता है कि वो उस फैक्ट्री के पास रॉ मटेरियल कितने उपलब्ध हैं, कितना हमारे पास पूंजी है, उसके आधार पर फैक्ट्री के साइज़ का डिसीजन हम करेंगे। तो इसके लिए भी Operation Research बड़ा ही इम्पोर्टेंट टूल प्रोवाइड करता है। Estimation of number of facilities required, मतलब क्या-क्या फैसिलिटी वहाँ देना होगा, कितने लोग रहेंगे, किस लेवल के लोग रहेंगे, किस तरह की रेसिडेंशियल फैसिलिटी हमको प्रोवाइड करना होगा, कितने एरिया की ज़रूरत है, कितने एरिया में हम फैक्ट्री का एस्टेब्लिशमेंट होगा, उस कि, किस एरिया में क्या-क्या हम बनाएंगे। इसके बाद हॉस्पिटल की प्लानिंग अगर करना हो, कोई भी हॉस्पिटल हम खोलते हैं तो उसका ऑपरेशन थिएटर कहाँ होगा, पेशेंट का वार्ड कहाँ पर बनाएंगे और ओपीडी का क्या प्रोविज़न होना चाहिए। मतलब ये सारे लोकेशन या फैसिलिटीज़ की जो प्लानिंग करनी है उसमें वो ओ आर बड़ा इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। इसके बाद इंटरनेशनल लॉजिस्टिक सिस्टम डिज़ाइन की बात हो, ट्रांसपोर्टेशन लोडिंग एंड अनलोडिंग की बात हो, ware house location decision, factory में जो माल हम तैयार करेंगे उसको वेयर हाउस कहाँ पर बनाएंगे, कहाँ पर रखेंगे, ताकि हमको मार्केट में भी उपलब्ध हो जाए हमारा माल और लोकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट मिनिमम हो। तो ये सारी फैसिलिटी की प्लानिंग अगर आप करना चाहते हैं मैनेजमेंट के लेवल पर तो आपको निश्चित रूप से ओ आर का मदद लेना पड़ेगा, उसके बगैर आप नहीं कर सकते हैं। और दूसरा फाइनेंस। फाइनेंस तो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन या सिस्टम की अगर हम बात करें तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण डिपार्टमेंट है। हमारे यहाँ गवर्नमेंट के लेवल पर भी फाइनेंस का अलग डिपार्टमेंट होता है, स्टेट लेवल पर फाइनेंस का डिपार्टमेंट होता है, क्योंकि कोई भी अगर इंस्टीट्यूशन है तो बिना फाइनेंस का तो नहीं चल सकता। और फाइनेंशियल मैनेजमेंट बहुत ही ज़रूरी है। अगर फाइनेंशियल मैनेजमेंट हम प्रॉपर नहीं करें तो आप देखे होंगे कि बहुत सारी संपत्ति होने के बाद बहुत सारे देश दिवालिया हो जाते हैं, उनकी आर्थिक स्थिति बहुत गड़बड़ हो जाती है due to mismanagement of finance. तो फाइनेंस का मैनेजमेंट के लिए Operation Research बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल है। अब इसमें देखिए फाइनेंस के अंदर हम क्या-क्या कर सकते हैं, तो building cash management model, allocation capital among various alternatives. तो बिल्डिंग कैश मैनेजमेंट मॉडल का मतलब क्या है कि हमारा कैश का ट्रांसफॉर्मेशन कहाँ कहाँ होगा। देखें होंगे कि हमारे यहाँ एनुअल बजट बनाया जाता है, गवर्नमेंट के लेवल पर बजट बनाई जाती है कि एक साल में हमको किस किस फील्ड में क्या क्या खर्च करना और कितना खर्च करना, कितना हमारे पास उपलब्ध है, कितना हम खर्च कर सकते हैं, कितना हम कलेक्ट कर सकते हैं। तो ये मैनेजमेंट भी अगर फाइनेंस की बात है तो Operation Research के सहयोग से आसानी से आप इसको डील कर सकते हैं। एलोकेशन कैपिटल एवं वेरियस अल्टरनेटिव क्या-क्या हो सकता है, क्या-क्या सोर्स है हमारे पास, कहाँ-कहाँ से पैसे आ सकते हैं, उनका क्या हिसाब किताब रखें, कैसे उनका फ्लो होना चाहिए, ताकि हर सेक्टर में डेवलपमेंट, डेवलपमेंट का ये मतलब नहीं होता है किसी एक डिपार्टमेंट को डेवलप कर दिया दूसरे को छोड़ दिए। तो हमको हर सेक्टर पर, हर लेवल पर, हर लेवल के पब्लिक के लिए कुछ ना कुछ करना है। तो यहाँ पर फाइनेंशियल मैनेजमेंट बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। Building financial planning model, financial planning बनाने की बात हो, इन्वेस्टमेंट एनालिसिस, कहाँ कहाँ क्या इन्वेस्ट हम करेंगे, क्या उसका रिपरकशन होगा सोसाइटी में, पोर्टफोलियो एनालिसिस या डिविडेंड पॉलिसी मेकिंग। बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन जो अपने शेयर होल्डर के बीच एक निश्चित प्रॉफिट जो वो डिस्ट्रीब्यूट करती हैं उसको हम डिविडेंड पॉलिसी बोलते हैं। तो डिविडेंड पॉलिसी मेकिंग में भी इसका इम्पोर्टेंट रोल है। तो जहाँ भी फाइनेंशियल मैनेजर की बात होगी वहाँ भी Operation Research बड़ा इफेक्टिव सब्जेक्ट है। इसके बाद मैन्युफैक्चरिंग के फील्ड में आप चले जाइए, जहाँ भी कंस्ट्रक्शन है मैन्युफैक्चरिंग की बा-, बात होगी, जैसे इन्वेंट्री कंट्रोल। इन्वेंट्री कंट्रोल में हम ये जानने, देखने, समझने की कोशिश करते हैं कि हमारा जो इंडस्ट्री के द्वारा जो प्रोडक्शन होगा, हमारे फैक्ट्री में जो प्रोडक्शन होगा उसका कैसे हम कंट्रोल करेंगे, उसको कैसे मैनेज करेंगे, क्या रिक्वायरमेंट होगा, हमारा स्टोरेज एरिया क्या होगा। गोडाउन की अगर हम बात करें तो इन्वेंट्री तो उसी से संबंधित है। तो किस प्रोडक्ट को कितने समय तक रखा जाए, कैसे रखा जाए, कैसे हम उसको मार्केट के फ्लो के अकॉर्डिंग मैनेज कर सकते हैं। इसके बाद marketing balance projection. Marketing balance projection का मतलब होता है कि मार्केट में प्रोडक्ट का डिमांड कब, किस टाइम में और किस अमाउंट में होने वाला है, उसके आधार पर ही इन्वेंट्री मैनेजमेंट की हम बात करते हैं। तो मार्केटिंग बैलेंस के प्रोजेक्शन की बात हो, प्रोडक्शन शेड्यूलिंग की बात हो, प्रोडक्शन स्मूथिंग, प्रोडक्शन स्मूथिंग का मतलब है कि जब हमारे पास ज़्यादा रिक्वायरमेंट हो उस समय हमारे फैक्ट्री का प्रोडक्शन भी बढ़ जाना चाहिए, और जिस समय कम है उस समय थोड़ा स्लो हम कर लें, ताकि प्रोडक्शन में मतलब डिमांड और सप्लाई का बैलेंस ये बड़ा ही इम्पॉर्टेंट होता है किसी भी इंडस्ट्री के लिए, किसी भी बिजनेस के लिए, किसी भी मार्केट के लिए। तो डिमांड सप्लाई का मैनेजमेंट कैसे होना चाहिए, इस पर भी विशेष रूप से हम ध्यान रखते हैं। इस, और इस तरह के हर काम में मार्केट में अगर हम जाएंगे, मतलब मार्केट के हर तरह के प्रॉब्लम का सॉल्यूशन का कुछ न कुछ टूल हमारे पास Operations Research में है। तो इस सब्जेक्ट को पढ़ना समझना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। स्टूडेंट चाहे इंजीनियरिंग के हो, चाहे मैनेजमेंट के हों या जनरल वोकेशनल कोर्स के हों, इन सबको इसका बेसिक आइडिया होना चाहिए ताकि वो आसानी से अपने प्रैक्टिकल फील्ड में जब सर्विस सेक्टर में जाएं तो अगर मैनेजमेंट की ज़रूरत पड़े तो उसमें उनके नॉलेज का उपयोग किया जा सके और उसमें वो खरे उतरे, इफ़ेक्टिव हों। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट पार्ट भी एप्लीकेशन का ही होगा और एप्लीकेशन जितने भी फील्ड में Operation Research के हैं सब पर डिस्कशन हम करेंगे। तब फिर सब्जेक्ट पर पुनः वापस लौटेंगे और उसके अलग-अलग टूल को अलग-अलग कंडीशन में और अलग-अलग तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।